बड़ी खबर के साथ भोपाल से बड़ी खबर आ रही है। लोकसभा चुनाव तक अब कार्रवाई के मूड में नहीं है बीजेपी। जी हां, बीजेपी अनुशासन समिति की बैठक हुई। चुनाव में बगावत, भीतरघात की शिकायतों पर चर्चा भी की गई। शिकायतों में कई बड़े नेताओं के नाम भी शामिल हैं। बैठक में शिवप्रकाश, वी डी शर्मा, हितानंद शर्मा मौजूद थे। तो ये जो है बगावत और भीतरघात की शिकायतों पर चर्चा की गई, लेकिन कार्रवाई फिलहाल नहीं करेगी, जिस तरह की बातें निकलकर सामने आ रही है। क्योंकि लोकसभा चुनाव तक का जरूरी है कि नेताओं के बीच में सही चीजें बनी रहे, कुछ गलत बातें बाहर न जाए। शायद ये वजह हो सकता है कि बगावत और भीतरघात के खिलाफ तो है, लेकिन कोई बड़ी कार्रवाई नहीं करना चाह रही है। बड़े नेता यहाँ पर मौजूद थे इस बैठक में, चर्चाएं भी हुई, भीतरघात को लेकर चर्चा हुई, बगावत को लेकर चर्चा हुई।
और हमारे एग्जीक्यूटिव एडिटर मनोज सैनी जी हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए। मनोज जी, जानकारी दीजिएगा खबर पर। पहले कहा जा रहा था कि भीतर घातियों पर कार्रवाई होगी, लेकिन अब बीजेपी कार्रवाई के मूड में नहीं है।
देखिए, दरअसल लोकसभा चुनाव सामने है, आने वाले दो महीने बाद ही लोकसभा के चुनाव होंगे। ऐसे में जो भी दो हज़ार तेईस के विधानसभा चुनाव में खासकर चाहे अरविंद भदौरिया की तरफ से शिकायत की बात करें या आ, मालवा निमाड़ से भी कुछ शिकायतें प्राप्त हुई है, कुल मिलाकर सौ के लगभग ऐसी शिकायतें हैं जिन पर चर्चा हुई। लेकिन शिकायतों के आधार पर हमने ये भी देखा कि हरदा के जिलाध्यक्ष को पहले हटाया गया था, उसके बाद फिर खरगोन में ये कार्रवाई देखने को मिली थी। तो कुछ जगह कार्रवाई भी की गई थी संगठन की तरफ से, जिनको हटाया गया, जिलाध्यक्ष बदले गए थे। पर अब बीजेपी चूंकि लोकसभा सामने है तो ऐसी कोई कार्रवाई के मूड में नहीं है। लेकिन जहां से शिकायतें मिली है, ये जरूर कहा गया है कि जो भी जिन नेताओं की शिकायतें हैं उनको समझाइश दी जाए, उनको समझाया जाए और एक मौका देकर कारण बताओ नोटिस जैसी बातें कर कर उनको समझाकर छोड़ दिया जाए।
हम्म
लेकिन यदि फिर नहीं मानते तो फिर जरूर उन पर अनुशासनात्मक कार्रवाई की जा सकती है। लेकिन कुछ जिलाध्यक्ष बदले जाने की फिर संभावनाएं हैं, एक दो जिले के जिलाध्यक्ष बदले जा सकते हैं, कुछ नए लोगों को मौका दिया जा सकता है। पर ओवरऑल एक बड़ी कार्रवाई जैसे कहा जाता है कि छह साल के लिए निष्कासित करना, ये सब चीजें तो अभी तो कम से कम पार्टी से बचना चाहेगी। जिस तरह की खबरें आ रही है, अनुशासन कमेटी में आज इसी तरह की बात हुई है।
हम्म
और सबसे बड़ी बात यही है कि जिन लोगों की तरफ से भीतरघात या इस तरह की चीजें की गई है उनको एक बार बुलाया जाएगा, समझाया जाएगा और ये कहा जाएगा कि लोकसभा के लिए वो बाकी चीजें छोड़कर काम में लग जाए।
जी सर। हम्म बहुत बहुत शुक्रिया सर हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम विश्लेषण के लिए आपका। और चलिए आपको छत्तीसगढ़ लेकर चलते हैं। सी एम।